मैं डॉक्टर बालेश्वर प्रसाद लोक स्मार्ट चैनल से तरोताजा ब्रेकिंग न्यूज के साथ आइए देखिए ब्रेकिंग न्यूज।
आज परछाई छोड़ देगी आपका साथ। पटना समेत देश के कुछ भागों में होगा शून्य छाया दिवस। आज पटना समेत प्रदेश के कई हिस्सों में परछाई कुछ समय के लिए आपका साथ छोड़ देगी। दरअसल आज ज़ीरो शैडो डे यानी शून्य छाया दिवस होगा। ऐसी खगोलीय घटना वर्षों बाद होती है। शून्य छाया दिवस पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ने के कारण व्यक्ति या वस्तु की छाया कुछ पल के लिए गायब हो जाती है। आज यानी शुक्रवार को अनोखी खगोलीय घटना घटेगी। आज ठीक 12 बजे परछाई कुछ समय के लिए आपका साथ छोड़ देगी। आज ज़ीरो शैडो डे यानी शून्य छाया दिवस होगा। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र के शिक्षा पदाधिकारी विश्वनाथ गुप्ता ने बताया कि ऐसी खगोलीय घटना वर्षों बाद होती है। ज़ीरो शैडो डे यानी शून्य परछाई दिवस एक ऐसा दिन होता है जब सूर्य की किरणें, जब सूर्य की किरणें सीधी पड़ने के कारण व्यक्ति या वस्तु की छाया कुछ पल के लिए गायब हो जाती है। उस समय सूर्य अक्षांश रेखा के ठीक ऊपर होता है। 31 अगस्त को चंद्रमा अपने आकार से बड़ा दिखेगा। शुक्रवार को पटना समेत प्रदेश के अन्य हिस्सों में ऐसा दृश्य शून्य छाया दिवस देखने को मिलेगा। ज़ीरो शेडो की स्थिति पृथ्वी के घूर्णन की धुरी के झुकाव से होता है, जो पृथ्वी के सूर्य की परिक्रमा के तल के लंबवत होने की जगह उससे 23.5 डिग्री तक झुकी होती है। इसी कारण वर्ष भर में सूर्य की स्थिति उत्तर और दक्षिण के बीच बदलती रहती है। बिहार की कुछ जगहों पर ऐसा दृश्य देखने को मिल सकता है। इसके अलावा शुक्रवार को दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों में भी शून्य छाया का दिन रहेगा। वहीं 27 अगस्त को शनि ग्रह पृथ्वी के नज़दीक होगा। 31 अगस्त को सुपर मून यानी चंद्रमा अपने आकार से बड़ा दिखेगा। आप अपनी आँखों से इसका नज़ारा भी देख सकते हैं। खगोल विज्ञानी डॉक्टर शशि भूषण पांडे ने क्या बताया? आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान एरिज नैनीताल के वरिष्ठ खगोल विज्ञानी डॉक्टर शशि भूषण पांडे ने बताया कि इस माह की आखिरी खगोलीय घटना सुपर मून की होगी, जिसे ब्लू मून भी कहा जाता है। अगस्त में पहला सुपर मून 1 अगस्त को हुआ था और अब दूसरा 31 अगस्त की रात देखने को मिलेगा। शशि भूषण पांडे ने आगे बताया कि ज़ीरो शेडो डे की घटना कर्क व मकर रेखा के बीच आने वाली अक्षांश रेखा के बीच ही होती है। कर्क रेखा यानी तेईस दशमलव पाँच अक्षांश पर 21-22 जून को हर साल दोपहर में परछाई शून्य हो जाती है। इसी तरह 21-22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में यह स्थिति बनती है। इसके बाद शून्य अक्षांश यानी विषुवत रेखा से तेईस दशमलव पाँच अक्षांश के बीच तिथि व स्थान के साथ ज़ीरो शेडो की स्थिति बदलती रहती है और इस घटना की पुनरावृत्ति उस क्षेत्र में हर साल होती है।